आज के इस सेशन में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे क्लॉज नंबर एट और इसमें कवर करेंगे clause number 8.1 operational planning and control. ISO 9001 2015 के क्लॉज के बारे में बात हो रही है और हम चर्चा करेंगे हिंदी भाषा में। तो शुरू करते हैं। मैं पहले आपको स्टैंडर्ड की जो रिक्वायरमेंट है वो इंग्लिश भाषा में है तो उसमें पढ़ के आपको बताता हूँ। 8.1 का हेडिंग है operational planning and control. The organisation shall plan, implement and control the processes, जो कि हमारे क्लॉज 4.4 में भी इसका जिक्र आया था। Needed to meet the requirements for the provision of products and services and to implement the actions determined by clause number 6. Clause number 6 में जो हमने बात की थी कि क्या थ्रेट्स एंड अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उनको आइडेंटिफाई करके उनको सिस्टम में इंटीग्रेट किया जाएगा, तो वो उसको भी मद्देनज़र रखना है, ख्याल में रखना है। और इसमें ए टू ई पाँच इन्होंने पॉइंट्स दिए हुए हैं औपरेशनल प्लानिंग एंड कंट्रोल के अंडर में। तो सबसे पहला ए है determining the requirement for the products and services. तो एक एक करके पढ़ते जाएँगे और चर्चा करते जाएँगे। तो सबसे पहले तो हमको आ, ये तय करना है कि हमारे क्या प्रोडक्ट्स हैं, क्या सर्विसेज हैं which we are going to provide, जो हमें कस्टमर की सेवा में देना है। तो वो हमें क्लैरिटी बिल्कुल होनी चाहिए कि क्या प्रोडक्ट है हमारी और क्या सर्विस है हमारी। तो एक बार ये तय हो गया तो उसके बाद में हमारा हम प्लान कर सकते हैं रिगार्डिंग इम्प्लीमेंटेशन एंड कंट्रोल के सिस्टम को कैसे इम्प्लीमेंट किया जाए और कैसे प्रोसेसेस को कंट्रोल किया जाए to meet the requirement for the provision of the products. ये हमारा प्रोडक्ट जो है कस्टमर की रिक्वायरमेंट पे खरा उतरे इसके लिए। और जो हमने 4.4 और 4.6 में बात की है उस पर भी हमारा सिस्टम खरा उतरे। तो इस सिस्टम को इस तरीके से हमें प्लान करना है। औपरेशनल प्लानिंग एंड कंट्रोल जो है इसी हिसाब से हमको करना है। अब हम चलते हैं बी के ऊपर, 8.1 B, establishing criteria for the processes And number two the acceptance of the products and services. तो बी में कहते हैं कि आप अपने प्रोसेसेस के आ, का क्या क्राइटेरिया है, मतलब क्या उसमें इनपुट्स जाएँगे, क्या मेथोडोलॉजी है, आ, किन स्टेजेस पे इंस्पेक्शन किया जाएगा और आउटपुट की क्या रिक्वायरमेंट है, स्पेसिफिकेशन क्या है, मेजरिंग टूल्स की क्या रिक्वायरमेंट है, ये सारा का सारा क्राइटेरिया जो है फिक्स किया जाता है प्रोसेसेस के लिए, जो जिन प्रोसेसेस के थ्रू हम अपने प्रोडक्ट्स और अपनी सर्विस को कस्टमर तक ले जाने के लिए तैयार होते हैं। तो इसके अलावा determining the resources, the acceptance of the products and service, जो हमारी प्रोडक्ट और सर्विस है वो कस्टमर की रिक्वायरमेंट को मीट कर रही है या नहीं कर रही है, उसके लिए क्या हमें क्वालिटी प्लान बनाना है, क्या टेस्टिंग चाहिए हमें और क्या चेक्स चाहिए, what things we are suppose to, क्या चीज़ें हमें चेक करनी है इसमें, इस चीज़ को हमें पूरी तौर से लिखित रूप में क्लियरली पता होना चाहिए। तो एस्टेब्लिशिंग क्राइटेरिया हो गया ये। बी कि प्रोसेसेस क्या होने चाहिए हमारे, क्राइटेरिया उसका प्रोसेसेस का क्या होना चाहिए और प्रोडक्ट के एक्सेप्टेंस और सर्विस के एक्सेप्टेंस का क्राइटेरिया क्या होना चाहिए। तो ये दोनों चीज़ें हमने समझ ली और इसको क्लियरली हमने स्पेसिफाई कर लिया है। अब आगे हम चलते हैं, सी में है determining the resources needed to achieve conformity to the product and service requirement. Resources क्या चाहिएंगे हमको, इन रिसोर्स की हमें प्लानिंग करनी है कि जो भी हमारे प्रोडक्ट या सर्विस हमें प्रोवाइड करना है उसका हमने प्रोसेस तय कर लिया और क्या हम चेक्स वगैरह लगाएंगे वो तय कर लिए, मगर इन सब के लिए हमें क्या रिसोर्सेज की ज़रूरत है, कौन-कौन से रिसोर्सेज हमें चाहिए, तो वो रिसोर्सेज आइडेंटिफाई करना चाहिए, डिटरमिन करना चाहिए, डॉक्यूमेंट करके उनको प्रोवाइड करना चाहिए ताकि कोई चीज़ हमारी मिस ना होने पाए। तो ये हमारे सी की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है। फिर डी पे आते हैं हम, implementing controls of the processes in accordance with the criteria, कि जो कंट्रोल हमारे हैं प्रोसेसेस के वो क्राइटेरिया के हिसाब से हम कंट्रोल लगा रहे हैं कि नहीं लगा रहे। मतलब कहीं पे अगर हमें कोई चीज़ वेरीफाई करनी है या चेक करनी है तो हम वो चेक कर रहे हैं, वेरीफाई कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, और सूटेबल मेथड से कर रहे हैं कि नहीं, जो स्पेसिफाइड मेथड है उसके हिसाब से हम वेरीफाई कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इस बात को हमें ध्यान में रखना होगा। अब हम चलते हैं आगे एट पॉइंट ई के ऊपर। डी तक हमने तय कर लिया ये। डी में हमने बताया था कि implementing controls of the processes in accordance with the criteria, इस पर अभी हमने चर्चा की। अब हम चलते हैं ई के ऊपर। ई में है determining, maintaining and retaining documented information to the extent necessary. किस बात के लिए? To have confidence that the processes have been carried out as planned and to demonstrate the conformity of the product and service to their requirement. हमें रिकॉर्ड्स मेंटेन करने हैं। यहाँ जो determining and maintaining and retaining the documented information, ये डॉक्यूमेंटेड इंफॉर्मेशन से इनका मतलब है हमारे जो रिकॉर्ड्स हैं मेजरमेंट के बारे में, प्रोडक्ट प्रोडक्शन के बारे में, प्रोसेसेस के बारे में, तो हमारे सारे के सारे रिकॉर्ड जो हैं वो हमें मेंटेन करने हैं। किस लिए? ताकि हमें पूरा भरोसा हो सके कि हमारे प्रोसेस जो हैं जैसे हमने प्लान किए थे उसी हिसाब से हमने किए। तो रिकॉर्ड जो हमारा बनेगा वो इसका प्रूफ बन जाएगा। तो रिकॉर्ड होना बहुत ज़रूरी है। और फिर हमारे प्रोडक्ट और सर्विस की जो रिक्वायरमेंट है कस्टमर की, वो पूरी हो रही है कि नहीं, वो रिकॉर्ड से क्लियर हो जाएगी। तो इसलिए रिकॉर्ड का मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। और इस प्लानिंग की, ये जो तमाम सारी प्लानिंग हमने की, the output of this planning shall be suitable for the organisation's operations. ये हमारी जो प्लानिंग है ये टोटली सूटेबल होनी चाहिए, मतलब हमारी रिक्वायरमेंट को पूरी तौर से इसको पूरा करना चाहिए कि जो हमारे ऑपरेशंस हैं उनके हिसाब से होनी चाहिए ये प्लानिंग। तो ये हमें उसी हिसाब से करनी है ताकि हमारी जो प्रोडक्ट है उसको मद्देनज़र रखते हुए, जो सर्विस है उसको मद्देनज़र रखते हुए ये सारी प्लानिंग करनी है, इनके रिकॉर्ड मेंटेन करने हैं। And the organisation shall control planned changes and review the consequences of unintended changes, taking action to mitigate any adverse effect as necessary. और जो हमें चेंज हैं सिस्टम के अंदर वो भी हमें कंट्रोल तरीके से करने हैं ताकि उनका कोई एडवर्स इफ़ेक्ट ना होने पाए। और एक बात का और ध्यान रहे कि organisation shall ensure that the outsource processes are controlled. ये आउटसोर्स प्रोसेस हमारे जो हैं वो क्लॉज नंबर 8.4 में कंट्रोल होते हैं। तो इसका हमें ध्यान रखना है कि हमारे आउटसोर्स प्रोसेस जो है उनके ऊपर भी क्लॉज नंबर 8.4 के तहत पूरा कंट्रोल उनके ऊपर होना चाहिए।
तो ये थी हमारी रिक्वायरमेंट 8.1 की औपरेशनल प्लानिंग एंड कंट्रोल और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इसमें कोई समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसकी इम्प्लीमेंटेशन रिकॉर्ड मेंटेन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो thank you very much and please do subscribe to my channel और वो जो बेल आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए, मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो भाई जो थम्स अप होता है उसके ऊपर भी क्लिक कर दीजिए, मतलब वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much, bye.